हेलो, आज हम बात करेंगे Twinflame signs के बारे में। आ, किसी ने तो मेरे लास्ट वीडियो पे पूछा था, आ, उनका नाम नहीं है क्लियर इसलिए मैं नहीं बोल पा रही हूँ। तो आ, आपको कैसे पता चलता है कि आपका ट्रू Twinflame कौन है, कैसे पता चलता है और कब पता चलता है? ओके, तो मेरे केस में तो ऐसा हुआ था कि जब मैं फॉल्स Twinflame फेज इनिशिएशन किया, फॉल्स Twinflame सेकेंड, जब मैंने फॉल्स Twinflame फर्स्ट रिलीज़ किया और फिर मैं फॉल्स Twinflame टू के एक्सपीरियंस में एंटर की, at exactly at that same time I also started interacting with my true twin flame. But uh, तभी मेरा अंडरस्टैंडिंग यही था कि क्योंकि आपका ट्रू Twinflame जो है ना वो काफ़ी पीसफुल फील होते हैं फंडामेंटली, ओके। और मैं आपको साइंस बताती हूँ आगे। बहुत पीसफुल, ओके, और मतलब ऐसे समझ में भी नहीं आएगा क्योंकि आप दोनों की एनर्जी सेम है, ओके। सिर्फ ये होगा कि ट्रिगर होगा, उनका कोई भी बात उन्होंने बोला तो आपको अंदर से मन से चुभेगा, ठीक है, मन से चुभेगा। तो ऐसा होता है कि वो आपके मिरर हैं, है ना, वो आपके टोटली सोल के मिरर हैं, जो आपके सोल में है वो दिखाएंगे। तो वो सोल में अगर कुछ आपके ब्लॉक्स हैं तो वो ब्लॉक्स भी दिखाएंगे और आपके सोल के जो अच्छे चीज़ें हैं, है ना। आप ऐसा मत सोचिए कि आप Twinflame journey पे हो तो सिर्फ ब्लॉक्स ही ब्लॉक्स है और ब्लॉक्स ही क्लियर करना है, यही करना है Twinflame, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो आपका actually it's a expansion path. Expansion path मतलब आप बढ़ रहे हो, आप असेंड कर रहे हो, है ना। आप आपके जो भी अभी करंट vibration है उससे आप भगवान की तरफ वाइब्रेट हो रहे हो। तो आपका जो ट्रू Twinflame होते हैं वो आपको आपके अंदर की अच्छाई भी दिखाते हैं। मतलब हमेशा आप में क्या अच्छा है, हो सकता है कि आप उसको अप्रिशिएट ना कर रहे हो, है ना, हो सकता है कि आप उसको समझ, आपने काफ़ी इग्नोर कर रखा है क्योंकि आपने ज़िंदगी भर हर किसी से क्रिटिसिज्म में सुना है, तो अभी तो आप सिर्फ खुद को क्रिटिसाइज़ ही करोगे ना। तो जब आप खुद को क्रिटिसाइज़ कर रहे होते हैं ना तो तब आपको आपका Twinflame अप्रिशिएट करेंगे। ऐसे अप्रिशिएट करेंगे कि मतलब जैसे वाह ये तो मैंने कभी सोचा ही नहीं था, ऐसा होता है आपके ट्रू Twinflame के साथ। तो वो मेरे फ्रेंड थे और फिर मैं फॉल्स Twinflame के साथ मेरा मैक्सिमम जो ट्रिगर था या जो सब बहुत अनवर्दीनेस, ऑब्सेशन या जो मेरा सेल्फ क्रिटिक, ये सब डोमिनेटिंग ट्रिगर जो था वो मेरे फॉल्स Twinflame के साथ हो रहा था।
क्योंकि फॉल्स Twinflame आप तभी अट्रैक्ट करते हो स्पेसिफिकली, मतलब जो मेरा लर्निंग रहा है, फॉल्स Twinflame आप तभी, फॉल्स मतलब क्या है, मतलब आप सामने जो देख रहे हो वो फॉल्स है, मतलब वो गलत, मतलब गलत नहीं, मतलब फॉल्स मतलब क्या, ट्रू मतलब क्या, सच्चाई है। फॉल्स मतलब क्या, आप कुछ चीज़ कुछ देख रहे हो जो सच नहीं है, है ना। तो फिर मैं वो देख रही थी, जब वैसे मुझे जब पता था कि मैं लड़की हूँ, राइट, तो जब मैं देख रही थी तो मुझे पता नहीं था कि मैं कौन हूँ, राइट। जब मुझे मैं कौन हूँ और मेरी सच्चाई क्या है नहीं पता है, तो फिर नेचुरली मेरे consciousness में वो लोग रहेंगे जो मेरे लिए सच नहीं है, राइट, या तो फिर मेरे जर्नी के पार्ट नहीं है। जो मैं देख रही हूँ वो सब कुछ झूठ है, वो सब निकल जाएगा, राइट। तो कहीं ना कहीं आ, मेरे अंदर आ, था कि मैं सच नहीं देख पा रही हूँ या मैं सच नहीं देख पा रहा था मेरे अंदर। मेरी, मेरा सच्चाई ये था कि मैं अंदर से मास्कुलाइन एनर्जी हूँ, तो वो मैं नहीं देख पा रहा था, राइट, वो मुझे नहीं समझ में आ रहा था। तो वो जब मैं अपने ऑथेंटिक सेल्फ से डिस्कनेक्टेड हूँ, तो ऐसा नहीं होता, मैं और एक थोड़ी देर बाद एक्सप्लेन करती हूँ। तो जब मैं अपने ऑथेंटिक एनर्जी के साथ कनेक्ट नहीं हो पा रहा हूँ, तो फिर मैं सामने कैसे एक ट्रू Twinflame देखूँगा, करेक्ट। सो दैट वो मेरा सबसे बड़ा ब्लॉक था, क्योंकि मुझे अंदर से मेरी डिवाइन मास्कुलिनिटी नहीं पता था। तो जैसे मुझे, जैसे ही मुझे पता, मतलब जैसे ही मैंने रिलीज़ किया मेरा फॉल्स Twinflame, क्योंकि मैं अपने Twinflame journey को मैंने अपने lifepurpose के थ्रू हील किया है, क्योंकि मेरा कोई रोमांटिक इंटरेक्शन नहीं हो रहा था। So there was no romance externally. So सिर्फ मुझे इतना पता था कि मेरा जो सब ये पेन एंड ऑल ये सब निकल रहा है क्योंकि मैं Twinflame की जर्नी पे हूँ। तो जब तक मेरे लाइफ में कोई और नहीं था तो मेरे लिए वो सामने वाला इंसान ही मेरा ट्रू Twinflame था। तो मैं ऐसा कुछ भी नहीं करती थी या मैं ऐसा कुछ भी नहीं करता था जिससे जिससे मतलब इंसान को या सामने वाले इंसान को वो ट्रिगर करे। वैसे मैंने जब, जब मैं खुद, क्योंकि मैं खुद प्रिपेयर नहीं थी, राइट, क्योंकि अगर मैं ऐसा कुछ करूँ और सामने वाला पीछे हटता है तो धक्का अपने को लगता है, राइट, क्योंकि आप रिजेक्ट फील करते हो। तो इससे अच्छा है कि आप एक्सटर्नली कुछ एंगेज हुए बिना आप खुद के अंदर को हील करिए, क्योंकि जिस दिन आप हील हो जाओगे और आप सामने वाले को बोलोगे और सामने वाला आपको रिजेक्ट करेगा तो आपको बुरा नहीं लगेगा, ओके। क्योंकि अगर ट्रू Twinflame होते तो वो रिजेक्ट नहीं करेंगे। और जबकि आपको पता है कि आप हील हो चुके हो, जबकि आपको पता है कि आप अंदर से रिजेक्शन को हील कर चुके हो, तो फिर सामने वाला अगर ट्रू Twinflame है तो वो सामने वाला आपको रिजेक्ट नहीं करेगा, ठीक है, या नहीं करेगी, ठीक है। जो भी आपके ट्रू Twinflame है वो कभी भी आपको रिजेक्ट नहीं करेंगे, अगर कोई ब्लॉक नहीं है तो। ब्लॉक है तो ही रिजेक्शन होता है, ठीक है। तो जैसे मैं अपने अंदर से मेरे मास्कुलिनिटी को रिजेक्ट कर रहा था, तो सेम मैं constantly rejection false twin flame के थ्रू एंड फिर some rejection also I have experienced with my true twin flame, क्योंकि वो पूरा क्लीन ना होने तक वो रिजेक्शन का एनर्जी अपना यू नो अपना रोल या अपना अपना काम करता रहता है, ठीक है। तो ऐसा रहता है। और दूसरा साइन क्या था कि जैसे आप रिलीज़ करोगे ना, जितना कंफर्टेबली आप रिलीज़ करोगे, कि आप जब तक आप खुद से प्रिपेयर नहीं होते हो तब तक तो आपका अटैचमेंट नहीं छूटेगा, राइट। तो आप ज़बरदस्ती मत करिए, वो अटैचमेंट को आप इनर वर्क के थ्रू हील कर सकते हैं। तो जब तक आपका अटैचमेंट हील नहीं होता है तो इट्स ओके, अगर वो फॉल्स Twinflame है या भी या तो फिर वो ट्रू Twinflame है तो आप उनके साथ फ्रेंडशिप रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। वो वो कोई ऐसे मॉन्स्टर नहीं है, वो भी एक <laughs> आत्मा है और सारे आत्मा में लव है, है ना, क्योंकि भगवान उनके अंदर भी है। तो आप उनके साथ एब्सोल्युटली फ्रेंडशिप रख सकते हो। बस आप आपके सेक्सुअल एनर्जी लीक मत करिए, क्योंकि जब आप सेक्सुअल एनर्जी लीक करते हैं तो फिर वो आपका Twinflame प्रोसेस बहुत डिले करता है। तो जब तक आप तो आपको वो श्योर नहीं होते हो ना कि वो ट्रू Twinflame है, तो you know it is always have that boundary and then friendship is fine, friendship is safe. You know you can also see you have so many other friends also, right? You are quite in advance zone जहाँ पे आपके काफ़ी फ्रेंड्स हैं, तो फिर इनके साथ भी आप एब्सोल्युटली फ्रेंडशिप रख सकते हो। तो आप फ्रेंडशिप रखिए, क्योंकि आप पूरा अगर उनको उनसे अवॉइड करने की कोशिश करोगे तो आपको तकलीफ़ होगा, आप उस तरह से कभी डिटैचमेंट नहीं कर पाओगे, राइट। तो इसलिए अच्छा है कि वो अटैचमेंट को आप स्लोली स्लोली हील करो और आप आपके फ्रेंडशिप बाहर रहने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जैसे जैसे आप हील करेंगे, फिर मैंने अपना फॉल्स Twinflame रिलीज़ किया। तो जो मुझे पहला साइन आया, पहला साइन, इवन मुझे तब तक मेरा मास्कुलिनिटी नहीं पता था, जो मेरे लिए पहला साइन आया कि एक अंदर से कॉल आया उस फ्रेंड के बारे में, क्योंकि तब तक मुझे नहीं पता था कि मैं मास्कुलिन, सिर्फ एक कॉल आया कि मैं उनके साथ बात करूं, क्योंकि मैंने काफ़ी दिनों से उनसे बात नहीं की थी, मतलब ऐसा हो गया था, इग्नोर हो गए थे, मेरे लाइफ में काफ़ी कुछ चीज़ें चल रहा था, तो उस उसके बीच में मेरा उनके साथ जो फ्रेंडशिप था वो काफ़ी इग्नोर हो गया था, मतलब बिल्कुल बात नहीं हो रहे थे।
तो फिर एकदम से कॉल आया कि मुझे उनसे कनेक्ट होना है, बहुत दिन हो गया। और फिर मेरे जो आजू बाजू के फ्रेंड्स थे ना, वो जो हमारे कम्युनिटी में है या जो मेरे Twinflame फ्रेंड्स हैं, तो वो सब ऐसे आके मुझे बोल रहे हैं कि अरे मुझे उन्होंने ब्लॉक कर दिया। फिर दूसरे और एक फ्रेंड ने दूसरे दिन बोला कि अरे उन्होंने मुझे ब्लॉक कर दिया, ऐसा कुछ हुआ, फिर ब्लॉक कर दिया। तो मुझे एकदम से अंदर से बेचैनी हुई, अरे कहीं मुझे तो ब्लॉक नहीं कर दिया, क्योंकि मेरा काफ़ी अच्छा फ्रेंडशिप था, कहीं मुझे तो ब्लॉक नहीं कर दिया। फिर मैंने रियलाइज़ किया अरे मैंने काफ़ी दिनों से इधर अटेंशन ही नहीं दिया है इस रिलेशनशिप में। तो फिर मतलब वो एक्चुअली भगवान का साइन होता है, मतलब वो जो लोग आके आपको बोल रहे हैं कि ऐसे सिर्फ स्पेसिफिकली उसी इंसान के बारे में, तो फिर आपको अंदर से फील होता है, तो उसी तरह से आपको गॉड साइन देंगे। ओके, तो आपको वो किसी भी चीज़ को इग्नोर नहीं करना है। अगर वो ट्रू Twinflame नहीं होते तो शायद वो साइन से आप इतना इम्पैक्ट नहीं होगे, मतलब ऐसे ही चला जाएगा। बट जैसे ही उन्होंने मुझे बोला कि उन दोनों को ब्लॉक कर दिया, तो मुझे एकदम से लगा कि कहीं मुझे तो ब्लॉक नहीं कर दिया। तो फिर मैंने इमीडिएटली ऐसा सोचा कि चलो वो काफ़ी अच्छे स्पिरिचुअल टीचर है, बहुत अच्छे इंटुइटिव हीलर हैं, तो जैसे हम हारमोनियस में आएंगे तो हम दोनों मिल के कार्ड रीडिंग करेंगे आपके लिए। तो ऐसा होगा कि अ, अ, जैसे फिर मैंने सोचा कि चलो मतलब एक बार कार्ड रीडिंग के तो मतलब आज एक क्लाइंट मैं उनके पास जाता हूँ। वैसे भी मेरा बहुत सारा सेशन, मेरा बहुत सारा हीलिंग मैंने उनके थ्रू ही कराया है, और मेरा हमेशा का एक्सपीरियंस रहा है कि जैसे वो मेरा हीलिंग कराते थे ना, तो बहुत बड़े-बड़े ब्लॉक्स बहुत आसानी से निकल जाते थे। तो वो मुझे अभी समझ में आता है कि ओ ओके, तो वो क्यों होता था, क्योंकि वो मेरे लिए आज ए सपोर्ट एनर्जी आता था। तो उसके बाद ऐसा हुआ कि मैंने इमीडिएटली उनसे ले लिया, परचेज़ कर लिया कार्ड, और सारे के सारे कार्ड ऐसे थे कि मेरी सारी जो सच्चाई है जो मैं ब्लॉक कर रहा हूँ वो सब दिखा रहे थे। और, और फिर तब तक मुझे मेरी डिवाइन मैस्कुलिनिटी नहीं पता थी, मैं बार-बार बोल रहे, बोल रहा हूँ। तो मैंने वो सारे कार्ड रीडिंग लिए और मैंने पूरा पूरा डेक लिया था, बारह कार्ड का डेक लिया था, ताकि मुझे ना पूरा एक स्कैनिंग चाहिए था, क्योंकि मैं तब तक ना काफ़ी फ्रस्ट्रेट हो चुका था, भाई ये क्या है, मुझे आगे मतलब कुछ तो क्लैरिटी चाहिए, मुझे आगे बढ़ना है, मुझे ऐसे स्टक रहना बिल्कुल पसंद नहीं, मुझे you know I am action oriented person, dynamism रहना चाहिए लाइफ में, कुछ तो होते रहना चाहिए, लाइफ आगे मूव होते रहना चाहिए। तो मैंने सारे कार्ड लिए और सारे के सारे कार्ड मेरे बारे में बता रहे थे और मैंने सब फील किया। फिर मैंने अपना इनर वर्क स्टार्ट कर दिया वो सारे कार्ड्स को लेके। और फिर मैंने अपने कोचेस, मेरे कोचेस हमेशा रहते हैं, मेरे दो कोच हैं, हर हफ्ते मेरे ऑलमोस्ट तीन से चार सेशन होते हैं। ओके, डिफरेंट डिफरेंट सेशन जो होते हैं मेरे हीलिंग के, हफ्ते में तीन या चार रहता है। और उसके बाद आ, उसके बाद ऐसा रहता है कि जैसे जैसे मैं हील हुआ तो ये कोरोना वायरस वाला सिचुएशन था कि जहाँ पे आप बाहर की दुनिया से पूरा डिस्कनेक्टेड हो, तो फिर उस टाइम पे इनर वर्क करना बहुत आ, मतलब क्या होता है, आसान हो जाता है, क्योंकि हर लोग, हर एक इंसान अपने घर के काम में ही व्यस्त हो गए हैं, किसी के लिए आपके पास, आपके लिए टाइम नहीं है, हर कोई अपना बर्तन घर साफ़ करने में बिजी है। तो फिर बड़ा पीसफुल टाइम था कि जहाँ पे मैं खुद के साथ टाइम बिता सकूँ। तो जैसे जैसे मैंने वो ब्लॉक क्लियर किया तो फिर मेरे कोच ने मुझे रिवील किया कि मैं डिवाइन मास्कुलाइन हूँ, और फिर मेरे कोच ने ही कंफर्म किया कि वो मेरे फेमिनाइन है, ठीक है, वो मेरी Twinflame है, कंफर्म Twinflame है। तो फिर मुझे समझ में आया कि जो भी अभी तक इवेंट हुए थे, जो भी अभी तक मेरा उनके साथ इंटरेक्शन हुआ था, वो मुझे क्या दिखा रहा था और मैं क्या देख रही थी, क्योंकि मुझे मेरी सच्चाई नहीं पता था, राइट। इसलिए मैं हमें जब तक आपको खुद की सच्चाई नहीं पता है तब तक आप फॉल्स इवेंट अट्रैक्ट करोगे। तो मैं आपको ये बात बताना चाहता था कि आप इस फॉर्म में भी मत जाइए कि पता चला कि आप आपके ऑथेंटिक सेल्फ से कनेक्ट होने शुरू किए और आपको पता चला कि आप फीमेल बॉडी में मेल हो या मेल बॉडी में फीमेल हो, तो जो आपको काफ़ी स्केरी लगेगा। अगर आप हील्ड नहीं हो तो आपको स्केरी लगेगा, अगर आप हील्ड हो तो आपको कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपका ऑथेंटिक सेल्फ आपके लिए सबसे पीसफुल होता है। ओके, तो ये मेरा जर्नी था। तो बिल्कुल उस फॉर्म में मत जाइए कि आप ऑथेंटिक सेल्फ डिस्कवर ही नहीं करना चाहते कि, कि क्या पता अंदर से मास्कुलाइन या फेमिनाइन क्या निकल जाए। सो उस बिल्कुल उस उसमें जाके खुद को ब्लॉक मत करिए। ऑथेंटिक सेल्फ इतना होता है कि जो आप मन से फील करते हो आप सेम एक्सप्रेस करो बाहर, है ना। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि हम इतने कंडीशनड है कि प्लीज़ करना, लोगों को ज़बरदस्ती का अच्छा अच्छा बोलना, या लोगों का मतलब ऐसे ही लोग चाहते हैं इसकी वजह से किसी तरह से पर्टिकुलर वे से बिहेव करना, तो ये सारे भी आपके ऑथेंटिक ब्लॉक्स होते हैं, मतलब ऑथेंटिसिटी ब्लॉक्स होते हैं, ठीक है। तो जैसे जैसे, और अगर आप में वो ब्लॉक है तो बहुत नेचुरल कंडीशन होगा कि आपका सामने वाला इंसान फॉल्स Twinflame है, ठीक है। तो इससे अच्छा है कि वो सामने वाले को जज करना कि वो ट्रू है फॉल्स है, आप खुद के अंदर अंदर की सच्चाई ढूंढो। मेरे, मेरे ट्रू Twinflame जब भी मेरा कोचिंग सेशन लेते थे और जब भी मैं ये उनके पास लेके जाता था कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि ये मेरा ट्रू है कि फॉल्स है, मैं हमेशा जाता था। तो वो हमेशा का मिररिंग क्वेश्चन यही रहता था कि कहीं ना कहीं मैं खुद को समझ नहीं पा रहा हूँ कि मैं कौन हूँ, हमेशा का। इसलिए मेरा हमेशा का डिगिंग रहता था, मुझे जानना है कि मैं कौन हूँ, भगवान मुझे बताओ कि मैं कौन हूँ। कि जिस दिन आप जानोगे कि आप कौन हो, उसी दिन आपको पता चलेगा कि आपका lifepurpose क्या है।
अगर आप ब्रेक डाउन सिचुएशन में नहीं हो, क्योंकि अगर आपको, आप थोड़ा बौखला जाते हो, कोई कोई भी सच्चाई ऐसे आपके सामने आता है और आप बौखला जाते हो तो फिर हो सकता है कि आप lifepurpose भी नहीं पहचान पाओ। बट कोई नहीं, एक बार सच्चाई सामने आया तो फिर ग्राउंडिंग अपने आप होता है। ग्राउंडिंग मतलब आप धीरे धीरे उसमें सेटल हो जाते हो। तो जैसे जैसे आप सेटल हो जाओगे तो वैसे वैसे आपका lifepurpose आपका क्लियर हो जाएगा। तो एक बार lifepurpose मिल गया और सच, सच्चा वाला Twinflame मिल गया, हारमोनियस यूनियन हो गया, तो फिर और क्या चाहिए, राइट। तो बस आगे बढ़ते जाइए। और बाकी कुछ साइंस ज़्यादा से ज़्यादा आप अगर 11 11 देखोगे तो वो कॉमन है। मैंने फॉल्स Twinflame में भी देखा था, ट्रू Twinflame में भी देखा। चैनलिंग बहुत होते हैं, चैनलिंग शुरू हो जाएगा आपका ट्रू Twinflame के साथ। आ, मतलब टेलीपैथिक कम्युनिकेशन, वो आपको आ, हर जगह पे इनवाइट करेंगे, आ, मतलब ऐसे ऐसे मैसेजेस आएंगे। सेकंड आपको ये मिलेगा कि अगर सोचो कि ट्रू Twinflame में आप कौन है जान लिए, फिर भी कुछ स्टिल कुछ ब्लॉक से क्लियर नहीं हुए हैं और आप फिर भी ब्लॉक्ड हो, तो भगवान ऐसे ऐसे सिचुएशन लाएगा जहाँ पे आप दोनों को आना ही पड़ेगा एक साथ उसको सॉल्व करने के लिए। क्योंकि वैसे ही भगवान आप दोनों को एक साथ लाने चाहते हैं, क्योंकि भगवान का एक बहुत बड़ा पर्पस है जो आप दोनों के थ्रू ही होने वाला है इस धरती पे। तो फिर बस रिलैक्स, भगवान है करने वाले, आपको क्या करना है, बस खुद को प्यार करना है और आगे बढ़ना है। Thank you.